Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. तो जैसे मैंने आपको कहा था कि हम TYBCOM का प्रिपरेशन एक 30 डेज में कैसे करने वाले हैं, उसके ऊपर आपको एक वीडियो मिलेगा। तो आज का जो वीडियो है ध्यान से देखें, because इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि exactly how you can prepare the syllabus of your TYBCOM in 30 days, किस तरीके से कौन से सब्जेक्ट के ऊपर आप कॉन्सेंट्रेट कर सकते हो, कितना टाइम आप दे सकते हो ताकि आपका ओवरऑल इस 30 डेज में जो सिलेबस है वो कवर हो पाए और आपको एग्जाम में उससे रिलेटेड अच्छा खासा बेनिफिट मिल पाए। तो इस चैनल पे ऐसे ही आपको वीडियोस मिलते रहते हैं और लाइव सेशंस भी आपको एग्जाम से पहले मिलेंगे। तो अगर आप नए हो तो subscribe करना ना भूलें और बेल नोटिफिकेशन प्रेस करें ताकि जब भी लाइव जाऊंगा तब आपको नोटिफिकेशंस आ जाएंगे। तो आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं that is very important topic, because आपने पहले से कितना भी प्रिपरेशंस किया होगा तो लास्ट के जो प्रिपरेशंस है, लास्ट के 1 मंथ में, लास्ट के 20 डेज में, लास्ट के 15 डेज में, वही प्रिपरेशंस होता है जिसमें हम सारी चीजें रिवाइज करते हैं, और या फिर कुछ लोगों के लिए वो सारी चीजें आप फिर से पढ़ते हो, या फिर क-, कुछ ऐसे लोग होते हैं जो पहली बार भी वो प्रिपरेशंस कर लेते हैं। तो अगर आपने पहले से पढ़ा है तो आप अगर फिर से उसको पढ़ लोगे तो that will be called as a revision. And अगर आप फर्स्ट टाइम प्रिपेयर करोगे तो आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, because come time में ये सारी चीजें पढ़ने थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। तो उसी के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि, आ, आ, since you have the exam from eighteenth of November, तो एटीन्थ ऑफ नवंबर डेट तो उन्होंने दिया था, टाइम टेबल जैसे ही आ जाएगा वैसे आप सभी को पता चल ही जाएगा, लेकिन हम एक वही बेसिस पर प्रिपरेशंस फिलहाल स्टार्ट करेंगे कि एग्जैक्टली आपको ये पूरे, आ, 30 डेज का जो पीरियड है या 30 डेज का जो, आ, आपके पास टाइम अवेलेबल है उसको हम एक मोस्ट प्रोडक्टिव वे में किस तरीके से यूटिलाइज करें। Because all of you know that अभी अगर फेस्टिवल सीजन है तो फेस्टिवल सीजन में टाइम वेस्ट होता है, फेस्टिवल सीजन में बाकी सारी चीजें भी है। तो एक ओवरऑल कैलकुलेटिव चीजों से आपको बताऊंगा कि आपको कौन से सब्जेक्ट के लिए कितना टाइम मिलेगा और एक, अ, टाइम टेबल हम यहाँ पे, अ, डिस्कस करेंगे कि आपका आ-, आगे का अभी जो 25 टू 30 डेज का जो जर्नी है उसमें आप किस तरीके से कॉन्सेंट्रेट कर सकते हैं सो that आपको, अ, ये जो टाइम अवेलेबल है अभी हमारे पास उसमें मैक्सिमम बेनिफिट मिल पाए। तो सीधा स्क्रीन पे चलते हैं, आ, प्रॉपरली सारी चीजें प्रेजेंट करके बताऊंगा, तो लास्ट तक बने रहे, बीच में से ना जाए, because आपको ये सारी चीजें पता चलनी चाहिए। सो अभी ध्यान से समझते हैं आपको एक्चुअली करना क्या है, कितने डेज हमारे पास इन हैंड है एंड उसके बेसिस पे हम एक शेड्यूल बनाएंगे। तो अगर हम देखें तो we are having 30 days in hand, right? 30 days we are having in hand. हमारे पास टोटल नंबर ऑफ डेज कितने अवेलेबल है, 30 डेज। तो if you see eighteen November, तो एटीन नवंबर तक हमारे पास इन हैंड 30 डेज रहेंगे। और ये 30 डेज की अगर हम बात करें तो ये 30 डेज को आपको 60 डेज बनाना है। तो why am saying this कि 30 डेज को आपको 60 डेज बनाना है, मतलब हमको एक दिन को दो दिन के बेसिस पे प्रिपरेशंस करना है। अभी एक शेड्यूल में मेरे बेसिस पे आपको प्रोवाइड करता हूँ, आपको अगर इसमें कुछ चेंजेस करने हैं तो आप इसमें कुछ भी चेंजेस अपने बेसिस पे जैसे आपको सूट करेगा वैसे बेसिस पे आप एडजस्ट कर सकते हो। तो एक ओवरऑल टाइम टेबल दे दूंगा मैं आपको, वो टाइम टेबल आप यूज़ करें और जो भी बच्चे इसको यूज़ करेंगे उसको 100% अपने एग्जाम में बेनिफिट मिल पाएगा। तो देखो, अब अगर हम हमारे सब्जेक्ट्स की बात करें तो we are having the first subject as financial accounting, the second subject as cost accounting, this two are the accounts, one is your economics, one is marketing, that is called as commerce. ठीक है, कॉमर्स बोलो मार्केटिंग बोलो एक ही बात है। फिर आपके दो अप्लाइड कंपोनेंट है, अगर आपके अप्लाइड कंपोनेंट में एक टैक्स है और दूसरा आपका अप्लाइड कंपोनेंट कंप्यूटर है। ठीक है, इसमें बहुत सारे बच्चों के सब्जेक्ट्स अलग रहेंगे। ये टैक्स और कंप्यूटर के जगह पे you will be having export marketing, you will be having E M S S I S, फिर मार्केटिंग रिसर्च है, परचेजिंग स्टोर कीपिंग है, बहुत सारे सब्जेक्ट्स है। तो ये दो सब्जेक्ट्स जो है, this subjects are applied component, so I am writing over here applied component. तो अगर आप ध्यान से देखें तो कितने सब्जेक्ट्स आपके हुए, 6 सब्जेक्ट्स हुए। तो आपके कितने सब्जेक्ट्स हुए, 6 सब्जेक्ट्स हुए। अगर हम 30 डेज को 6 से डिवाइड करें तो आपके पास कितने डेज है इन हैंड, 5 डेज है। बहुत कैलकुलेटिव चीज़ें बता रहा हूँ तो लास्ट तक बने रहे, काफ़ी अच्छी तरीके से आपको टाइम का यूटिलाइजेशन बताऊंगा। तो अगर 30 डेज है हमारे इन हैंड है और अगर हम 6 सब्जेक्ट्स को डिवाइड करते हैं तो we are getting 5 days for each subject. लेकिन मैंने अभी आपको कहा कि आपको क्या करना है, आपको हर एक दिन में 2 सब्जेक्ट्स को कवर करना है। तो every day, every day you have to do what, you have to prepare for 2 subjects. और ये 2 सब्जेक्ट्स में हम क्या करने वाले हैं, ये 2 सब्जेक्ट्स में हम कॉम्बिनेशन करेंगे। कॉम्बिनेशन किस चीज़ का करेंगे, हम कॉम्बिनेशन करने वाले हैं प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स विथ थियरी। तो remember students, if you want to score more in your TY examination of semester 5, एक ही चीज़ आपको याद रखनी है, आप थियरी पे फोकस करें। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स पे फोकस करते हैं और थियरी को इग्नोर करते हैं। अगर हम ये इकोनॉमिक्स की बात करें तो this economics will carry 100 marks, this marketing will also carry 100 marks. इन दोनों का अगर ओवरऑल मार्किंग पकड़े हम तो दैट इज 200 मार्क्स। अगर 200 मार्क्स आपका थियोरी पे है और हम इन दो सब्जेक्ट्स को अगर ऊपर ऊपर से पढ़ रहे हैं या इसको इग्नोर कर रहे हैं तो काफ़ी प्रॉब्लम्स हमको हमारे परसेंटेज में हो सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि financial accounting, cost accounting, tax और कंप्यूटर इंपॉर्टेंट नहीं है। ये tax, financial accounting, cost accounting के अगर हम मार्क्स काउंट करें तो वो टोटल 400 मार्क्स का ओवरऑल आपका, अ, दो, चार सब्जेक्ट बन जाएगा। लेकिन ये जो 4 सब्जेक्ट है इसी में, इसमें भी तो थियरी है पेपर में, इसमें सारे के सारे सम्स तो नहीं आने वाले, इसमें भी सारे का सारा क्या होएगा, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी आएंगे और उसके साथ ऑब्जेक्टिव्स और थियोरी भी आएगा। इसीलिए ये दो सब्जेक्ट्स के ऊपर आपको फोकस करना है और ये दो सब्जेक्ट्स जो है इको एंड मार्केटिंग, इस पे जितना ज़्यादा आप फोकस करोगे उससे आपका क्या होगा, परसेंटेज बढ़ेगा। Normally what is happening, if anybody, uh, is, uh, anybody wants to score more for TY, what they are doing, they are focusing more on the practical subjects. वो लोग प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स पे ज़्यादा फोकस करते हैं, थियोरी को इग्नोर करते हैं। लेकिन आपको करना क्या है, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट भी फोकस करना है, थियोरी पे भी फोकस करना है। अभी हम इसको किस तरीके से प्रिपरेशंस करें, तो फाइव डेज हमारे पास है। फाइव डेज की अगर हम बात करें तो मैं आपको एक ओवरऑल, अ, शेड्यूल देता हूँ कि किस तरीके से हमको प्रिपरेशंस करना है, ताकि इसमें आप अपने बेसिस पे फिर टाइम टेबल चेंज कर लेना, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें मॉर्निंग की, ठीक है, देखो हम तीन सेशन में इसको डिवाइड कर रहे हैं। एक मॉर्निंग है, एक आफ्टरनून है और एक हमारा इवनिंग है। इवनिंग में नाइट का भी पॉइंट उसी में हम लोग ले लेंगे, ठीक है। बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है, इसको फॉलो करें ताकि आपको ओवरऑल पता चलेगा कि किस तरीके से हमको टाइम को यूटिलाइज करना है। Now you all are having holidays, तो आप ये प्रॉपर टाइम को मैनेज करें। मॉर्निंग में हमेशा हमको थियोरी सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, ठीक है। मॉर्निंग में हमेशा हमको क्या करना है, थियोरी सब्जेक्ट्स पढ़ना है, ठीक है। आप इसको प्रॉपरली फॉलो करके देखिए, आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट इसमें मिल पाएगा। से फॉर एग्जांपल मॉर्निंग सिक्स ए एम से आपने पढ़ाई को स्टार्ट किया। जल्दी उठना बहुत इंपॉर्टेंट है, छुट्टी है इसका मतलब ये नहीं कि आप एट ओ क्लॉक नाइन ओ क्लॉक तक सोते रहे। सिक्स ए एम को आपको स्टार्ट करना है थियोरी सब्जेक्ट और नाइन ए एम तक आपको क्या करना है, थियोरी सब्जेक्ट पढ़ना है। इसमें हम इकोनॉमिक्स पढ़ सकते हैं या फिर मार्केटिंग पढ़ सकते हैं, जैसा आपको कंफर्टेबल रहे। बट मॉर्निंग में आपको थियोरी सब्जेक्ट्स ही पढ़ना है, because morning का एटमॉस्फेयर थोड़ा सा अच्छा रहता है, तो उसके बेसिस पे हमको पढ़ने में, थियोरी पढ़ने में प्रॉब्लम्स नहीं आएगा। और मॉर्निंग में आपको सबसे पहले क्या करना है, सिक्स ए एम से नाइन ए एम तक आपको थियोरी कंप्लीट करना है। मतलब यहाँ पे आपको थ्री आवर्स मिले, ठीक है, थ्री आवर्स मिले। उसके बाद आपको वन आवर का ब्रेक लेना है, one to one, one point five hours का अगर आप ब्रेक लोगे तभी भी चलेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद नाइन ओ क्लॉक के बाद आपको क्या करना है, टेन टू इलेवन, ठीक है, सिक्स टू नाइन मैंने थियोरी सब्जेक्ट्स लिया है। फिर टेन टू इलेवन क्या करना है आपको, टेन टू इलेवन आपको रिवीजन करना है। कौन सा रिवीजन करना है, जो भी आपने थियोरी सब्जेक्ट्स पढ़ा है पहले वाले दिन, जो आपने आज पढ़ा है उसका रिवीजन आप कल करोगे, जो आपने एक दिन पहले पढ़ा है उसका रिवीजन आप इस एक घंटे में कर लोगे, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। और पिछला जो पढ़ा है, जिनको भी प्रॉब्लम होता है भूलने का, वो जिनको भी प्रॉब्लम है पिछला जो पढ़ा है भूलने का, ये सिस्टम आप फॉलो कर सकते हैं। Whatever we have learned previous day revise करें आज के दिन में। तो ये हमारा अभी हो गया दस से ग्यारह। उसके बाद आपको क्या करना है, ट्वेल्व टू वन, ठीक है, ट्वेल्व टू वन मैंने आपको लंच के लिए ब्रेक दिया है। This is break time and this is your lunch. तो एक घंटा तो लंच के लिए लगेगा नहीं, थोड़ा लंच करके आप थोड़ा सा बैठ सकते हैं। जो आपको अगर थोड़ा टीवी देखना है, थोड़ा मोबाइल फ़ोन देखना है तो आप देख सकते हैं। लेकिन जब भी आप ये प्रिपरेशंस करोगे तब अपने मोबाइल फ़ोन को साइलेंट मोड पे रख के बाजू में रख दोगे, दैट इज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो बारह से एक आपने क्या कर दिया, लंच कर दिया। अब हमारा आफ्टरनून का टाइम आता है, हम वन थर्टी से शुरू करने वाले हैं, ठीक है। और, और मैंने आपको लंच के बाद थर्टी मिनट्स का ब्रेक दिया है। देखो बहुत टाइम है, जिनके पास टाइम की कमी है, जो कहते हैं कि मेरे टाइम ही नहीं मिला, टाइम ही नहीं मिला, मैं आपको प्रॉपर कैलकुलेट करके बताता हूँ। वन थर्टी से लेके फोर थर्टी इसमें आप करोगे अकाउंट्स। क्या करोगे आप इसमें? अकाउंट्स करोगे। मैंने आफ्टरनून में अकाउंट्स क्यों रखा? बिकॉज आफ्टरनून में नॉर्मली जब आप थियरी सब्जेक्ट्स पढ़ोगे तब आपको नींद आएगी, तो आफ्टरनून में हमको अकाउंट्स करना है। इसमें आप कुछ सम सॉल्व कर सकते हैं, कुछ, अ, सम्स के एडजस्टमेंट्स देख सकते हैं, या कुछ आप इसमें पॉइंट्स पढ़ सकते हैं, जो भी आपके चैप्टर है उसका रिवीजन कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको करना है। जैसे आपका सिलेबस पेंडिंग रहेगा उस बेसिस पे आप इसमें अकाउंट्स को फॉलो करें। वन थर्टी से लेके फोर थर्टी तक आपको क्या करना है, आपको अकाउंट्स पढ़ना है। और अकाउंट्स में आपको सम्स भी सॉल्व करने हैं और उसके साथ थियरी आता है अकाउंट्स का, वो भी आपको पढ़ना है, ठीक है। अगर आपको नींद आने लग जाएगी तो सम सॉल्व करें, अगर आपको आपका मूड एकदम फ्रेश है तो आप फिर अकाउंट्स का थियरी भी इसी टाइम में कंप्लीट कर सकते हैं। तो वन थर्टी टू फोर थर्टी आपने पढ़-, पढ़ाई कर लिया अकाउंट्स के थियरी का। उसके बाद हमें क्या करना है, देखो फाइव थर्टी से लेके सेवन थर्टी तक इट्स अ रिलैक्स टाइम। तो इस टाइम में आपको रिलैक्स रखना है खुद को, इस टाइम में आपको रिलैक्स करना है। जो लोग जिम जाते हैं वो लोग जिम जा सकते हैं। आ, इफ-, अगर आप जिम नहीं जाते हैं तो आप कहीं बाहर घूमने जा सकते हैं। अगर आप वो भी नहीं करना चाहते तो आप थोड़ा सा टीवी देख सकते हैं, या घर का कुछ काम रहेगा, गर्ल्स होंगे तो घर का कुछ काम होता है वो आप कर सकते हैं। तो seven thirty to five thirty to seven thirty is free time, ये रिलैक्स टाइम है आपके पास। फिर उसके बाद आपको एट ओ क्लॉक से एट थर्टी के बीच में आपको अपना डिनर कर लेना है। देखो एकदम सिंपल चीज़ बता रहा हूँ, ये सारी चीज़ें प्रॉपर फॉलो करो, आपको काफ़ी अच्छा फ़ायदा मिलेगा। रात का जो भी डिनर रहेगा वो आपको एट से एट थर्टी के बीच में कर लेना है। उसके बाद हमारा टाइम आएगा नाइन ओ क्लॉक। नाइन ओ क्लॉक से इलेवन थर्टी मैक्सिमम, नाइन ओ क्लॉक से लेके इलेवन थर्टी तक आपको फिर से पढ़ना है थियरी।
ये थियोरी में आप इको की थियोरी पढ़ सकते हो, मार्केटिंग की थियोरी पढ़ सकते हो, एज वेल एज जो हमारे प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स है उसकी भी थियोरी पढ़ सकते हो। जैसे कि अकाउंट्स में जो थियोरी पूछते हैं, टैक्स में जो थियोरी पूछते हैं, वो भी आप सारी थियोरी इस ओवरऑल पॉइंट्स में कंप्लीट कर सकते हो। तो इको की थियोरी, मार्केटिंग की theory, as well as account subject की थियोरी, टैक्स सब्जेक्ट की थियोरी, ये आप प्रिपरेशंस इस टाइम में कर सकते हो। और नाइन ओ क्लॉक से लेके इलेवन थर्टी तक आपको पढ़ना है, उसके बाद आपको सीधा रिलैक्स होना है और सो जाना है, और फिर से मॉर्निंग में यही शेड्यूल को आपको रिपीट करना है। अगले आने वाले तीस दिन, अगले आने वाले तीस दिन में अगर आपने ये शेड्यूल को प्रॉपरली फॉलो किया, properly is very important over here, अगर आप आने वाले तीस दिन में अगर आपने इस शेड्यूल को प्रॉपरली फॉलो किया तो जो भी आपको प्रॉब्लम होता है, जैसे कि सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ, पढ़ के नहीं हुआ, लास्ट मोमेंट में याद नहीं आया, एग्जाम में जाके मैं ब्लैंक हो गया, वो सारे प्रॉब्लम्स आपको एग्जाम में आएंगे ही नहीं। Because you are not only studying, you are not only completing your syllabus, but you are also revising simultaneously. तो ये शेड्यूल को आप फॉलो करके देखें, इसमें आप अपने बेसिस में चेंजेस जैसे आपको कंफर्टेबल रखे वैसे आप कर सकते हो। मैंने इस तरीके से शेड्यूल को बनाया है कि 80 टू 90% स्टूडेंट भी अगर इसको फॉलो करेंगे, इस शेड्यूल को, इसी शेड्यूल को विदाउट मेकिंग एनी चेंजेस, तभी भी आपको इसमें अच्छा खासा बेनिफिट मिल पाएगा। लेकिन अगर किसी किसी का ये प्रॉब्लम है कि मॉर्निंग में मुझे पढ़ाई नहीं होता है, रात में होता है, तो फिर थोड़ा सा आप इसमें अपने बेसिस पे चेंजेस कर सकते हो। आई होप कि आज का वीडियो इन्फॉर्मेटिव था, आपको इससे कुछ सीखने मिला और ये शेड्यूल आप अपने, अ, अगले तीस दिनों में फॉलो करोगे। अगर आपको ये शेड्यूल अच्छा लगा है, ये अगर आज का वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो अपने फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि उनको भी और ओवरऑल एक टाइम टेबल या ओवरऑल एक सिस्टम पता चले कि अगले आने वाले तीस दिन में हम किस तरीके से प्रिपरेशंस कर सकते हैं। Thank you very much. इसी तरीके से आपको इस चैनल पे वीडियो मिलते रहेंगे, जैसे कि फाइनेंशियल अकाउंटिंग में आपको कैसे क्वेश्चंस को पहले अटेम्प्ट करना है, को-, कैसे क्वेश्चंस को बाद में अटेम्प्ट करना है, विच क्वेश्चंस के लिए, आ, कितना टाइम लगना, लगना चाहिए, कैसे क्वेश्चंस में कैसे एडजस्टमेंट्स के टाइप आते हैं, वो सारी चीज़ें हम लोग इस चैनल पे डिस्कस करने वाले हैं टाइमली बेसिस पे। तो आई होप कि you will be, uh, following this schedule and will be achieving great percentage in your upcoming TY semester 5. Thank you very much.